Hello everyone, so I hope आप सब अच्छे हों और अच्छे से पढ़ाई कर रहे हों। सो, आज हम पढ़ेंगे सेवेंथ, एट्थ और 9th March के important news articles and prelims bites. Okay, let's start. So Delhi to get its own school education board. तो ये बहुत ही अच्छी खबर आई है क्योंकि हम सबको पता है हमारा जो स्कूल एजुकेशन सिस्टम है उसको हमें कितना ज़्यादा बदलने की ज़रूरत है, हमें एक नए सिरे से स्टार्ट करने की ज़रूरत है जहाँ पे नए नए प्रैक्टिसेस हो और असेसमेंट प्रोसेस जो होता है जहाँ पे बच्चों को इवेल्युएशन की जाती है, उनका असेसमेंट किया जाता है, तो उसको हमें बदलने की कितनी ज़्यादा ज़रूरत है आ, क्योंकि अभी जो हम प्रैक्टिस फॉलो करते हैं वो है हमारा है रोट लर्निंग, जिसमें ज़्यादातर थ्योरीज और इन सब पे ध्यान दिया जाता है, जिससे अगर हम देखा जाए तो बच्चों की उतनी ग्रोथ और उतना लर्निंग नहीं हो पाता है। तो Delhi ने इस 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 तरफ एक बहुत ही अच्छा कदम उठाया है अपना एक एजुकेशन बोर्ड बनाकर, जिसका नाम है Delhi board of school education. So cabinet ने अप्रूव कर दिया है और बहुत जल्दी ये सेटअप हो जाएगा। सो, इसमें देशभक्ति करिकुलम को फॉलो किया जाएगा, ठीक है। जो नया एकेडमिक ईयर होता है, जब नए साल स्टार्ट होता है बच्चों की पढ़ाई का, तब से ये फॉलो किया जाएगा। एंड जैसा मैंने आपको बताया कि यहाँ पे जो असेसमेंट होंगे वो पूरे साल चलेगा, ताकि एक होलिस्टिक लर्निंग जो होता है पूरी तरह से जो हम सीख सकते हैं हर तरीके से, तो वो एक हम सिखा सके अपने बच्चों को। और इसकी खास बात क्या है कि ये जो है नेशनल और इंटरनेशनल बोर्ड्स जो होते हैं उनके साथ काफी मिलजुल कर उन, उनकी तरफ उनके जैसे काम करेगा। तो इन बोर्ड से इनका काफी ज्यादा अलाइनमेंट होगा, ठीक है। एंड इसमें जो इंटरेस्ट है, नीड्स है, स्पेशलाइजेशंस है, जैसे कोई बच्चा मैथ्स में बहुत अच्छा होता है, कोई बच्चा सोशल वर्क्स में, सोशल साइंसेज में बहुत अच्छा होता है, तो बच्चे के क्या इंटरेस्ट है, उनकी क्या नीड्स है, स्पेशलाइजेशंस है, उसको ध्यान में रखकर उसे जो भी वो फ्यूचर में कर सकता है कि उसे कौन सा कोर्स करना चाहिए, वो किसमें बेटर कर सकता है, तो उसको ध्यान रख के उसे बताया जाएगा, जिसमें उसको बहुत मदद मिलेगी। उसे फोर्सफुली कुछ भी पढ़ने की या किसी प्रोफेशन को चूज करने की जरूरत नहीं होगी। एंड ये काफी अच्छा स्टेप है towards the development of the child. Okay, and ये जो बोर्ड का गवर्नेंस और कोऑर्डिनेशन है ये एजुकेशन मिनिस्टर देखेंगे हमारे। एंड इस जो ये जो बोर्ड होगा, ये जो बॉडी होगी, इसमें ये सारे ऑफिसर्स होंगे, ठीक है। तो आप इन्हें पढ़ लेना। Remove prime minister's photo from vaccine certificate. तो ये न्यूज में क्यों आ रहा है? क्योंकि जैसा हमको पता है कि केरला, असम, यहाँ पर अभी इलेक्शन प्रोसेस स्टार्ट होने वाला है फॉर द असेंबलीज. ओके, तो यहाँ पे जो कोविड नाइनटीन, हम सबको पता है कि कोविड नाइनटीन वैक्सीनेशन स्टार्ट हो चुका है ये प्रोसेस, और काफी लोगों को हमें वैक्सीनेशन भी प्रोवाइड करा दी है, बहुत सारे हेल्थ केयर वर्कर्स को फ्री में वैक्सीनेशन मिल रही है, और Delhi के तो सरकारी अस्पतालों में सबको सबको फ्री वैक्सीनेशन प्रोवाइड कराई जाएगी। तो ये जो वैक्सीनेशन प्रोसेस है इसमें जब आ, कोई वैक्सीन जिसको दी जाती है तो उसको एक सर्टिफिकेट मिलता है जिस सर्टिफिकेट में प्रधानमंत्री जी की फोटो होती है। तो जैसा कि हमको पता है कि मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट होता है, तो उसके तहत, उसकी गाइडलाइंस के तहत ये जो भी पॉलिटिकल पार्टीज है, कैंडिडेट्स है, वो ये नहीं कर सकते, वो अपनी फोटोज किसी भी प्रोग्राम में या स्कीम्स में ऐसे प्रचार नहीं कर सकते जब तक इलेक्शन प्रोसेस चल रहा है। तो यहाँ पे जैसा दिखा रखा है कि यहाँ पे हेल्थ मिनिस्ट्री को बोला गया है कि कुछ दिनों में ये इंश्योर करे कि जो भी पोल बाउंड स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी है, जहां पे भी पोल पोल्स हो रहे हैं, जैसे पुडुचेरी में होगा इलेक्शन प्रोसेस अभी स्टार्ट होगा, तो यहाँ पर ये जो फोटो है जब तक मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट है फोर्स में, मतलब इलेक्शन से पहले कुछ बातों का ध्यान दिया जाता है जिसे हम मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट बोलते हैं, जिसके तहत कोई गलत गलत तरह से पोल्स का मतलब इलेक्शन का प्रोसेस खराब ना करे या इन्फ्लुएंस करने की कोशिश ना करे जनता को वोटिंग मांगने के लिए। तो इसके तहत ये गलत है और इस प्रैक्टिस को खत्म करना होगा। तो यहाँ पे बोला गया कि इनको हटाया जाए फोटोज को प्रधानमंत्री के इस सर्टिफिकेट पर, ठीक है। तो यहाँ पे मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट बता रखा है जो कि प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आप जैसे देख सकते हैं। तो यहाँ पे बताया कि आर्टिकल 324 जो है कॉन्स्टिट्यूशन का, ये पावर देता है to supervise and conduct free and fair elections to the parliament and state legislature, ठीक है। एंड यहाँ पे एमसीसी जो है वो ऑपरेशनल है जब जब से इलेक्शन शेड्यूल का अनाउंस किया जाता है, इलेक्शन शेड्यूल अनाउंस किया जाता है डेट, तब से और जब तक रिजल्ट नहीं आ जाता तब तक हमें model code of conduct follow करना होता है। तो इसीलिए ये जरूरी है बातों का ध्यान देना। एंड Electronic Voting Machines बताई गई है कि आ, ये प्रीलिम्स के लिए जो EVMs है, ये फैक्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। EVMs का हमको पता है कि कितना ज्यादा इस पे बहस होती है कि ये EVMs है, इनको मैन हैंडल किया जाता है गलत तरीके से। इसमें भी पोल जो, जो भी हम वोट्स डालते हैं उनके वोट काउंट को गलत तरीके से किया जाता है कभी-कभी, और EVMs अच्छा सही और अच्छा रिजल्ट नहीं बताती हैं। तो यहाँ पे बताया गया कि ईवीएम का जो स्टार्ट था वो कब हुआ था। ये जो आइडिया था ईवीएम का इलेक्शन कमीशन ने जो अपनाया था यूज ऑफ ईवीएम, ये 1977 में अपनाया था, ठीक है, ताकि हम जो टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट हो रही है हम इसका फायदा उठा सके, और ये इजी भी है काफी ज्यादा ना। तो यहाँ पे एम बी हनीफा जी का मेंशन किया गया नाम, जिन्होंने इन्वेंट, इन्वेंट किया था first Indian voting machine in 1980, okay. And ये पहली बार यूज किया गया था 1981 के बाय इलेक्शन में, जो नॉर्थ परुवर असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी थी केरला की, वहां पर 50 पोलिंग स्टेशन में इनका यूज किया गया था, ओके। एंड इसको EVMs जो थे इनको 1989 में कमीशन किया गया था इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया द्वारा। और यहाँ पे दिखाया गया कि ये 2004 के जो लोकसभा इलेक्शन थे, यहाँ से पूरी हमारे पूरे देश में EVMs का हमने उपयोग करना शुरू कर दिया वोटिंग प्रोसेस में, ठीक है। एंड यहाँ पे न्यू जनरेशन ऑफ ईवीएम बताया है कि वो डेवलप हुआ 2011 में with the feature for voter verified paper audit trail. Okay, JNCASR team develops potential drug candidate for Alzheimer's. Okay, so researchers जो हैं Jawaharlal Nehru centre for advance scientific research Bengaluru, उन्होंने डेवलप किया है एक ड्रग जिसे हम Alzheimer's को ट्रीट करने में हेल्प मिलेगा। तो अब हम प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं कि Alzheimer's क्या है। Alzheimer's एक तरह का डिसऑर्डर है ब्रेन का, जिसमें इंसान की मेमोरी स्किल्स अफेक्ट होती हैं, वो उसके सोचने और समझने की क्षमता को बहुत प्रभाव पड़ता है और वो सिंपल से सिंपल टास्क करने में भी काफी उसे दिक्कत होती है। तो ये Alzheimer's की बीमारी है और ये मिड सिक्सटीज मतलब कि साठ के बाद ज्यादातर पाई जाती है हमारे यहाँ, और यहाँ पे तीस और साठ के बीच में बहुत ही कम लोगों में पाई जाती है। इट्स वेरी रेयर, मतलब रेयर केसेस होते हैं। एंड ये जो है मोस्ट कॉमन कॉज भी है डिमेंशिया का। डिमेंशिया एक तरह का मेंटल प्रॉब्लम है जिसमें ब्रेन डिजीज या इंजरी हो जाती है, ठीक है। एंड वहां पे भी थिंकिंग पावर, रिमेम्बरिंग पावर और बिहेव, इनफैक्ट बिहेवियर पे भी काफी असर पड़ता है। तो डिमेंशिया का जो एक कॉमन कॉज है वो कहीं ना कहीं Alzheimer's है। Alzheimer's की वजह से भी डिमेंशिया होता है। एंड यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो एक फीचर है डिजीज का, ठीक है, Alzheimer's का जो एक मेन फीचर है वो है deposition of amyloid plaques and neuro neurofibrillary tangles in the brain, ठीक है। तो ये दो चीजें जो होती है ये ब्रेन में हो जाती है तो ये बीमारी होने लगती है। ओके, यहाँ पे वर्ल्ड Alzheimer's रिपोर्ट दे रखी है 2015 की, जो कि प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, आ, हमें पढ़नी चाहिए। And it is released by Alzheimer's disease international, ठीक है, ये आ, काफी रिलेट कर रहा है। और ये 2015 में फैक्ट बताया गया था कि 46 मिलियन लोगों को डिमेंशिया है all over world. Okay, and यहाँ पे एस्टिमेट लगाया जा रहा है कि ये बढ़कर 131.5 मिलियन हो सकता है 2050 तक। सो, रिसर्च में क्या पाया गया है कि सो, इसमें बताया गया है कि एक मॉलिक्यूल है, ठीक है, जो हेल्प करता है। ये मॉलिक्यूल है हमारा T G R six three, ठीक है। तो ये मॉलिक्यूल हेल्प करता है, ये जो हमने एमिलॉइड प्लेक्स के बारे में बताया था जो ब्रेन में डिपॉजिट होने लगते हैं, उसे डिसरप्ट करने में, उसे कम करने में, ताकि इनका फॉर्मेशन ना हो। तो ये एक माइस के ऊपर किया गया था, मतलब चूहों के दिमाग पे किया गया था जिसे Alzheimer थी, और देखा गया कि जिसे ट्रीट नहीं किया इस मॉलिक्यूल द्वारा तो वो उसको अगर हम कुछ बता रहे थे सेम टास्क करने को तो वो याद नहीं कर पा रहा था, लेकिन जिसको ट्रीट किया गया इस मॉलिक्यूल के साथ वो इजीली वो टास्क याद कर पा रहा था। ठीक है, तो ये मॉलिक्यूल आप याद कर लो। और ये जो Alzheimer डिजीज रिलेटेड क्वेश्चन है इसमें ये एक डेवलपमेंट हुई है, तो ये आप लिख सकते हैं। Red Echo over India. So Maharashtra power minister जो है नितिन राउत, उन्होंने अनाउंस किया कि एक स्टेट साइबर सेल प्रोब हुआ है, उसमें पाया गया है कि चौदह ट्रोजन हॉर्सेस जो हैं, ठीक है, महाराष्ट्र के सर्वर्स में वो पाए गए हैं। एंड ये एक तरह के मालवेयर्स हैं जो अटैक करते हैं, ठीक है, ये एक तरह का वायरस ही है। सो मैलवेयर्स क्या होते हैं, एक तरह का ये सॉफ्टवेयर होता है, ठीक है, जो स्पेसिफिकली डिजाइन किया जाता है डैमेज करने के लिए या फिर डिसरप्ट करने के लिए कंप्यूटर सिस्टम को, या एक्सेस, अनऑथराइज्ड एक्सेस जो होता है, जो कभी-कभी हमारे कंप्यूटर सिस्टम को एक्सेस ले लेता है, ठीक है, उसे उसका काम खराब कर देता है, उसे काम नहीं करने देता कंप्यूटर सिस्टम को, या फिर अटैक्स होते हैं जो साइबर अटैक्स होते हैं, तो ये वही है मैलवेयर्स। ओके, तो Maharashtra electricity state electricity transmission company ने पाया ऐसे चौदह ट्रोजन हॉर्सेस, ठीक है। और ये जो एक रिपोर्ट थी रिकॉर्डेड फ्यूचर द्वारा, इसमें बताया गया है कि ये जो ग्रुप है ये चाइनीज गवर्नमेंट द्वारा लिंक्ड है, ठीक है, जिसको हम Red Echo बोलते हैं, जिसने दस वाइटल नोड्स जो है इंडिया के पावर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में, ठीक है, और जो दो सी पोर्ट है, इनको अटैक किया है, इनको टारगेट किया है। एंड ये बोला गया है कि ये मालवेयर्स भी एक रीजन हो सकते हैं कि जो मैसिव पावर आउटेज हुई है मुंबई में पिछले साल, जो अक्टूबर में पावर आउटेज हुई है मुंबई में, वो इसका रीजन हो सकता है, ये रीजन हो सकता है, इस वजह से हुआ होगा। सो ये जो रिपोर्ट है रिकॉर्डेड फ्यूचर द्वारा, इसने क्या बोला है कि एक जो बहुत सारे आईपी एड्रेसेस हैं वो जो कि इंडियन कंप्यूटर सिस्टम को अफेक्ट कर रहे हैं। सो ये ये एमिक्स एक्सियोमैटिक एसिम्टोम सर्वर्स जो हैं जो कनेक्टेड होते हैं Red Echo से, उस द्वारा किए जाते हैं। बहुत बड़ा नाम है ये, आप इसे पढ़ लेना, ओके। एंड ये जो सर्वर्स हैं, these had domains uh, spoofing those of Indian power sector entities. So uh, ये सर्वर एक्ट करते हैं as a command and control center for a malware known as ShadowPad. ठीक है, तो ये जो malware है ShadowPad, इसका command and control center की तरह ये काम करते हैं, ठीक है। सो, ये ShadowPads क्या है?
सो, ये एक तरह का बैकडोर ट्रोजन मैलवेयर है जो कि एक सीक्रेट पाथ, मतलब एक सीक्रेट पाथ प्रोवाइड कराता है टारगेट सिस्टम को, ठीक है, जिससे कि उससे कमांड एंड कंट्रोल किया जा सके और इंफॉर्मेशन निकाली जा सके, ठीक है, एंड इसी पाथ द्वारा इंफॉर्मेशन निकाली जाती है। सो, ये uh, जो भी सप्लाई चेन इंफ्रास्ट्रक्चर्स होते हैं, ठीक है, जो भी सेक्टर्स हैं जैसे ट्रांसपोर्टेशन हो गया, कम्युनिकेशन हो गया, एनर्जी हो गया, इन सबको ये टारगेट करता है। तो ये मैटर ऑफ कंसर्न क्यों है? क्योंकि ये एक तरह का सिक्योरिटी ब्रीच है। किसी भी कंट्री को अगर उसे उसकी सिक्योरिटी ब्रीच करनी है, नेशनल सिक्योरिटी को अफेक्ट करना है, तो ऐसे मैलवेयर्स की हेल्प से किया जाता है, इंफॉर्मेशन निकाली जाती है, इसलिए ये एक मैटर ऑफ कंसर्न है, ठीक है। एंड ये जो पॉइंट्स है ये हम साइबर साइबर और नेशनल सिक्योरिटी रिलेटेड क्वेश्चंस जो आते हैं मेंस में, उसमें हम ये अच्छे से इनको इंक्लूड करके एक अच्छा आंसर फ्रेम कर सकते हैं। सो, इन्हें अच्छे से पढ़ना आप। प्रीलिम्स बाइट्स वैलेडिक्टरी सेशन जो है कंबाइंड कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का वो किया गया था अभी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस द्वारा केवाड़िया गुजरात में। यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर जी ने काफी ज्यादा अप्रिशिएट किया है इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के डेडिकेशन को, जो भी कोविड नाइनटीन पेंडेमिक में हुआ है और जो भी चैलेंजेस आते हैं हमारे नदर्न बॉर्डर पे वहां पर, ठीक है, उसके लिए। नेताजी सुभाष चंद्र बोस राष्ट्रवाद और युवा सरोकार, ये कमेमोरेट किया गया वन ट्वेंटी फिफ्थ बर्थ एनिवर्सरी जो थी नेताजी सुभाष चंद्र बोस की, उस दिन को मनाया गया। और यहाँ पे ये जो एक one day long national seminar था जबलपुर में, उसको ये सब्जेक्ट जो था ये था वहां का, ठीक है, और यहाँ पे उनकी बर्थ एनिवर्सरी पे ये दिन मनाया गया है। Transgender community desk Gachibowli police station Hyderabad, ठीक है, ये पहला इनिशिएटिव है ऐसा जो कि लिया गया है towards inclusive community policing policing initiative, ठीक है। तो हमें हर किसी को इंक्लूड करके सोसाइटी में आगे बढ़ना है ताकि इस देश में डेवलपमेंट हो सके सही मायनों में, तो ये उसी तरफ एक इनिशिएटिव लिया गया है, ठीक है। तो ये जो डेस्क होगा ये मैनेज किया जाएगा पुलिस ऑफिसर द्वारा एंड एक ट्रांसजेंडर पर्सन भी होगा जिसको हम वहां पे डेजिग्नेशन होगी कम्युनिटी कोऑर्डिनेटर की, जो कि हेल्प करेगा कंप्लेंट फाइल करने में। जो भी इन ट्रांसजेंडर पर्सन के अगेंस्ट कोई वायलेंस होता है, कोई डिस्क्रिमिनेशन होता है, कुछ भी होता है, तो वहां पे इनकी प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व किया जाएगा। ओके, यहाँ पे गहिरमाथा मरीन सेंचुरी का मेंशन किया गया है। ये एक मरीन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जो कि उड़ीसा में लोकेटेड है। यहाँ पे धर्मा रिवर माउथ नॉर्थ से स्टार्ट होकर ये महानदी रिवर जो है वो साउथ तक है एंड ये काफी ज्यादा फेमस है। अगर आप करंट अफेयर्स को अच्छे से फॉलो कर रहे हैं तो आपको पता होगा यहाँ पे ऑलिव रिडली सी टर्टल्स जो है इसके लिए ये काफी फेमस है क्योंकि ये बहुत ही बड़ा नेस्टिंग साइट है वहां पर, ठीक है, एंड ये आ, काफी इंपॉर्टेंट है।
So olive ridley sea turtles जो होते हैं वो स्मॉलेस्ट हैं एंड मोस्ट अबंडेंट है, बहुत ज्यादा पाए जाते हैं दुनिया में एंड ये वार्म वाटर्स में पाए जाते हैं, जैसे पैसिफिक ओशन हो गया, अटलांटिक हो गया एंड इंडियन ओशन हो गया, ठीक है। सो, उड़ीसा में ये ऋषिकुलिया रुकरी नियर गहिरमाथा यहाँ पे पाया जाता है और ये मास नेस्टिंग साइट है ऑलिव रिडलीज का, ठीक है। और इनका यहाँ पे प्रोटेक्शन स्टेटस दिया गया है। आईयूसीएन में वल्नरेबल बताया जाता है, साइट्स में अपेंडिक्स वन में रखा गया है इन टर्टल्स को and wild life protection act 1972 में स्केड्यूल वन में। सो टेक भारत है यहाँ पे ये ऑर्गेनाइज कराया गया है, इसलिए सेकंड एडिशन था जो कि जितने भी स्टेक होल्डर्स है हेल्थ टेक और एजुकेशन टेक में, उनको एक वर्चुअल प्लेटफॉर्म पे लाके रखा गया है ताकि वो हेल्प कर सके, इंटरेक्ट कर सके और पॉलिसीज बना सके जो भी हमें जरूरत है इस वक्त, ठीक है। सो दे, देसिकन भवन, सो ये आगरा में लोकेटेड है और ये कोविड नाइनटीन डायग्नोस्टिक फैसिलिटी है, ठीक है। यहाँ पे एनिमल एक्सपेरिमेंटेशन फैसिलिटी प्रोवाइड कराई जाएगी, कोविड नाइनटीन डायग्नोसिस किए जाएँगे और बहुत सारी चीजें जो भी यहाँ पे मेंशन्ड है, जैसे एंटी टीबी ड्रग डेवलपमेंट भी होगा यहाँ पर। 8th March, सो China ने green light दे दिया है for first downstream dams on on Brahmaputra, ठीक है। सो, यहाँ पे uh, जो Brahmaputra रिवर है उसको हम यारलुंग जांगबो बोलते हैं China में, ठीक है, तिब्बत में। एंड ये जब तिब्बत में आती है उसके बाद ये इंडिया में एंटर करती है। सो, ये इसको तिब्बत में यारलुंग जांगबो बोला जाता है। और यहाँ पे China की जो नई पांच साल की जो पॉलिसी है, जो फाइव ईयर प्लान है 2021 और 25 तक जो चलेगी, उसमें इन डैम्स को बनाने के लिए ग्रीन सिग्नल मिल चुका है, ठीक है। सो ये डैम्स क्यों बनाए जा रहे हैं? ताकि इनसे हाइड्रो पावर बेसिस जो है वो बनाए जा सके। और ये जो लोअर रीचेस हैं, जो नदी जो आती है Brahmaputra रिवर, ठीक है, इसके जो लोअर रीचेस हैं जो कि तिब्बत की तरफ हैं, वो वहां पर हम इनका फायदा, मतलब China फायदा उठाना चाहती है वहां पे हाइड्रो पावर बेसिस बनाकर, ठीक है, जितनी ज्यादा वो फायदा उठा सके इस नदी से। सो, यहाँ पे क्लीन एनर्जी बेसिस होंगे वो होंगे अपर एरियाज में and lower reaches of Jinsha river, ठीक है। तो और भी और भी ज्यादा प्रोजेक्ट्स हैं जो कि इंक्लूडेड हैं, इसमें दिया गया है construction of coastal nuclear power plants, okay. And ये ये भी एक और एक और प्रोजेक्ट का मेंशन किया गया है। HC sets up panel to find ways to treat patients with rare diseases.
सो रेयर डिजीज क्या होती है जो लाखों में एक इंसान को होती है और जिसका ट्रीटमेंट बहुत ही ज्यादा एक्सपेंसिव है। हम सबको पता है कि ट्रीटमेंट कितने ज्यादा एक्सपेंसिव होते हैं डिजीजेस के। और अभी आपने एक न्यूज भी पढ़ी होगी जिसमें एक बच्चे को इंजेक्शन दिया गया था, टैक्स फ्री किया गया था उस इंजेक्शन को ताकि वो सस्ती हो सके और उस बच्चे की जान बचाई गई थी फिर। सो, यही Delhi हाई कोर्ट ने एक कमेटी बिठाई और उसमें बताया गया कि जो ट्रीटमेंट और थेरेपी ऑप्शन है, जो भी पेशेंट्स हैं जिनको रेयर डिजीजेस होती हैं और उनकी ट्रीटमेंट बहुत ज्यादा कॉस्टली होती है, तो हमें उनको, हमें ऐसे एक्सपेरिमेंट्स करने चाहिए, ऐसे सॉल्यूशंस निकालने चाहिए, दवाइयां बनानी चाहिए ताकि उनका इजी और सस्ता इलाज हो सके, उन्हें किसी दिक्कतों का सामना ना करना पड़े। और यहाँ पे यहाँ दो ऐसे डिजीज का नाम मेंशन किया गया है, जैसे Duchenne muscular dystrophy and Hunter's syndrome, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, डीएमडी एक ऐसा कंडीशन है जिसमें मसल डीजेनरेशन होता है, ठीक है, और वीकनेस होती है विक्टिम में। अब मसल डीजेनरेट करेंगी मतलब तो मसल प्रोग्रेस नहीं कर रही है लेकिन वो और ज्यादा डीजेनरेट कर रही हैं, तो उसमें दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है पेशेंट को। सो, ये बहुत ही खतरनाक बीमारी है। और एक और है हंटर्स सिंड्रोम, जिसमें ये मोस्टली लड़कों में पाई जाती है और उनकी बॉडीज जो है वो एक तरह का जो शुगर होता है जिसे ब्रेक डाउन करती है हमारी बॉडी, वो नहीं कर पाती, और ये शुगर हेल्प करता है इनफैक्ट कि बोन्स, स्किन हो गई या बाकी टिश्यूज बनाने में। तो जब वही ब्रेक डाउन नहीं होगी तो ये सारे डेवलपमेंट्स नहीं होंगे और ये ये जो डिजीज है ये फैमिलीज में पास ऑन होते रहती है। तो यही बोला गया कि इनको हमें इंडिजनाइज करना होगा ताकि हम डेवलप कर सके थेरेपीज को इंडिया में, ठीक है। और एक रीजनेबल टाइमलाइन भी बोली गई है कि बताई जाए, ठीक है। All women crew of SCI vessel makes history. So union minister जो है मनसुख मंडविया, उन्होंने all women crew on board Shipping Corporation of India को जो है फ्लैग ऑफ कर दिया है, ठीक है। की पॉइंट्स क्या है कि ये जो ऑब्जेक्टिव है, ठीक है, ऑल वुमेन क्रू का, ये है एक्नॉलेज uh, करने का efforts of women in breaking down the stereotypes. So ये जो मैरीटाइम सेक्टर है, जैसे हमें पता है कि ये जो uh, जहाजों पे और uh, समुद्र ये सब में जो भी होते हैं, ये मेल डोमिनेटेड सेक्टर है। यहाँ पे औरतें ज्यादा ऑप्शन चूज नहीं करती हैं इसे as a career, as a profession. So इसलिए इसको बोला गया है कि हमें ये ब्रेक करना है स्टीरियोटाइप, हमें लोगों के दिमाग से निकालना है कि सिर्फ यहाँ पे आदमी काम कर सकते हैं, यहाँ पे औरतों को भी बढ़ावा देने की जरूरत है। सो ये फर्स्ट टाइम है वर्ल्ड मैरीटाइम हिस्ट्री में कि ये यहाँ पे एक शिप है जो कि सारे वुमेन ऑफिसर्स होंगे उसमें और वो सेल करेगी, ठीक है। एंड यहाँ पे ये जो जो शिफ्ट है ये कैसे आया है, सो, ये जो शिफ्ट था ये लाया गया है इसी मूवमेंट द्वारा जो ये किया गया काम। एंड इसमें हम क्या दर्शा रहे हैं कि जो डाइवर्सिटी है और इंक्लूजन है इसे इससे प्रेरित किया जा रहा है कि ये हम इनको फॉलो करते हैं डाइवर्सिटी और इंक्लूजन को, ठीक है। So an expanded horizon of surveillance. So Indian cyber crime coordination centre जो है, जिसे जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर आता है, उसने लॉन्च किया है एक साइबर क्राइम वॉलंटियर्स प्रोग्राम। और जैसा कि हम देख सकते हैं यहाँ पे वॉलंटियर वर्ड ऐड हुआ है, तो इसका ये मतलब है कि कोई भी, हाँ मतलब ये वॉलंटरली किया जाएगा, ठीक है, कोई भी एक दूसरे पे नजर रख सकता है यहाँ पे जो भी साइबर क्राइम है उससे रिलेटेड। तो इसका जो एम है वो ये है कि जो सिटीजन्स होते हैं उनको रजिस्टर करना होगा एज साइबर क्राइम वॉलेंटियर्स, ठीक है। और वहाँ पे जो भी अनलॉफुल कंटेंट होता है, ठीक है, जो भी अनलॉफुल कंटेंट है हमें उसको रोकना है, उसकी रोकथाम करनी है ताकि इन इन सब चीजों को बढ़ो, बढ़ावा ना मिल सके। सो, एक जो ऑफिशियल वेबसाइट है national cyber crime reporting portal, तो यहाँ पे जो प्रोग्राम है ये हेल्प करे, करेगा लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज को ताकि वो आइडेंटिफाई कर सके, रिपोर्ट कर सके और रिमूव कर सके इलीगल अनलॉफुल ऑनलाइन कंटेंट को। तो यहाँ पे हर एक इंसान को ही बना दिया गया है वॉलेंटियर ताकि वो खुद नजर रख सके इन सब ऑनलाइन जो भी कंटेंट होता है इलीगल लगता है, अनलॉफुल लगता है उस पे, और एक इनिशिएटिव ले सके। तो ये प्रोग्राम लॉन्च किया गया है पूरी कंट्री में और इसका जो टेस्ट रन है वो जम्मू कश्मीर और त्रिपुरा में स्टार्ट होने वाला है। तो ये पॉइंट प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, जम्मू कश्मीर और त्रिपुरा याद कर लो, ओके। एंड ये जो दिस फॉर्म ऑफ सर्वेलेंस ये जो है ये हर एक नागरिक को बढ़ावा देता है, इनफैक्ट उसको जागृत करता है कि वो एक दूसरे इंसान पे नजर रख सके, जिसे हम लेटरल सर्वेलेंस भी कहते हैं। सो, यहाँ पे ये एग्जाम्पल दिए गए हैं कि ऐसा पहली बार नहीं हुआ। पहले उत्तर प्रदेश में भी एक सी प्लान ऐप करके लॉन्च किया गया था ऐप, ठीक है, जिसमें एक एंटी सोशल एलिमेंट्स जो भी होते हैं उन पे नजर रखी जा रही है, जिससे एंड इससे इनपुट भी मिलते हैं, ठीक है, फॉर सर्टेन आइडेंटिफाइड इंडिविजुअल, ठीक है, विलेज में या स्टेट में, ठीक है, यहाँ पे नजर रखी जाती है उन एंटी सोशल एलिमेंट्स पे और फिर उनकी तरफ जो भी हम काम कर सकते हैं उन, उनको रोकथाम करने के लिए वो करते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे लोकल प्रॉब्लम सॉल्व की जाती है इस तरीके से।
अभी एडवांटेजेस भी हैं इसके और डिसएडवांटेजेस भी है। सो, हम दोनों पढ़ेंगे। सो, ये जो सर्वेलेंस है ये एक तरह से हेल्प करेगा कम्युनिटी बिल्डिंग में ठीक है? वहाँ पे जो रिलेशंस होते हैं उनको स्ट्रांग बनाएगा। एक दूसरे पे जब हम नजर रखेंगे तो हमें बहुत सारी चीजें जानने को भी मिलेंगी और इससे हम अच्छी चीज भी अच्छे काम भी कर सकते हैं और इससे बुरे काम भी होंगे। बुरा ये होगा कि जो भी प्रिवेसी है ठीक है? एक ऐसी सिचुएशन आएगी कि जो प्रिवेसी है उसको हम लोग बहुत ही कम दर्जा देंगे एंड हम सोसाइटी को ज्यादा दर्जा दे रहे हैं ताकि इससे अगर किसी की प्रिवेसी ब्रीच भी होती है लेकिन सोसाइटी का भला हो रहा है तो ये एक पर्सपेक्टिव है। एंड यहाँ पे बहुत सारी चीजें हैं जैसे कि culture of hate fear constant suspicion जो है ठीक है अगेंस्ट एन एनिमी ये सब भी क्रिएट uh, होगा। तो ये सब इसके डिसएडवांटेजेस हैं। सो, यहाँ पे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रूल्स जो है 2021 इसको बताया गया है कि यहाँ पे क्या क्या उसके पॉइंट्स हैं। तो यहाँ पे ये है कि it intends to expand due diligence obligations by intermediaries ठीक है? तो यहाँ पे इंटरमीडियरीज का रोल आ जाता है और यहाँ पे जो भी एक नजर रखी जा रही है उसको और भी ज्यादा यहाँ पे बढ़ाया जा रहा है कि यहाँ पे नजर एक दूसरे द्वारा ही रखी जा रही है, इससे ये एक्सपेंड होगा। एंड यहाँ पे सर्वेलेंस जो है वो प्रमोट करेगा लेटरल सर्वेलेंस को, ठीक है? जैसा हम बोल रहे हैं कि लेटरल सर्वेलेंस प्रमोट हो रहा है यहाँ पे। एंड यहाँ पे फर्दर जो होगा कि कंटेंट जो है या फिर जो डेटा है तो वहां पे एक जो हम प्रोसेस फॉलो करते हैं, किसी के भी बोलने पे अगर हम कोई कंटेंट वगैरह हटाने लगे तो इससे क्या होगा कि एक जो फंडामेंटल राइट है हमारा to privacy and freedom of expression इसको ये अफेक्ट करेगा। तो without sufficient due process safeguard हम ये अगर करें तो ये इट्स वेरी हार्मफुल और ये वायलेट करेगा हमारे फंडामेंटल राइट को। तो ये पॉइंट जो है for pre and mains both ये जो रूल्स हैं ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है? एंड ये फिर से cyber security privacy related question में या एसे में यूज हो सकता है, ठीक है? ये सारे पॉइंट्स को हम लिख सकते हैं। Health first fiscal prudence later so जैसा कि हम सबको पता है कि 2016 में प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना का लॉन्च किया गया था, जिसका एम था कि जो भी गरीब घर हैं उनको हमें क्लीन कुकिंग फ्यूल की तरफ लाना है। मतलब कि हमें ये जो वो उपले वगैरह जलाते हैं जिससे ज्यादा पॉल्यूशन होता है, पीएम 2.5 ज्यादा रिलीज होता है, तो वो हमें कम करना था और हमें एक क्लीन फ्यूल की तरफ स्विच करना है। तो ये स्टेप उस तरफ लिया गया था और यहाँ पे एट मिलियन पुअर हाउस होल्ड्स को ये प्रोवाइड कराए गए थे एलपीजी कनेक्शन, ठीक है। तो सर्वे के मुताबिक जो भी एक्सेस था ये एलपीजी की तरफ एंड जो भी नए जो बेनिफिशियरीज हैं ये एलपीजी कंज्यूम नहीं कर रहे हैं, ठीक है। सो ऐसा क्यों हो रहा है कि ये जो भी प्राइसेस बढ़ रहे हैं एलपीजी के, गैसेस के, ठीक है, तो उससे अफेक्ट हो रहा है और ये नहीं कंटिन्यू नहीं कर पा रहे हैं और ये वापस से जो भी बायोमास है और जो भी चीजें ये खाना बनाने के लिए यूज करते हैं उससे ये वापस से कर रहे हैं, ठीक है। सो, यहाँ पे council on energy environment and water है, उन्होंने सजेस्ट किया है कि ये जो रिसेंट बेनिफिशियरीज हैं ये सिर्फ आधा एलपीजी मतलब हाफ एलपीजी यूज कर रहे हैं, ठीक है। मतलब जो शहरों में लोग हैं वो पूरा पूरा ही एलपीजी पे काम करते हैं, खाना बनाते हैं, लेकिन गांव में जो भी है या गरीब घरों में है वो सिर्फ आधा या बहुत कम एलपीजी यूज करते हैं। तो ये एक सजेस्ट किया गया है। सो कंसर्न्स क्या है कि ये जो इंडोर एयर पॉल्यूशन है, ठीक है, ये तो होता ही है। तो जैसे मैंने आपको बताया कि ये बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूट करता है एयर पॉल्यूशन में, तो ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। जो हमारा गोल है कि हमें कम करना है पॉल्यूशन, वो हम मीट नहीं कर पाएंगे, ठीक है। और ये क्यों हो रहा है? क्योंकि जो भी इंक्रीज हो रहा है एलपीजी प्राइसेस में, ये ज्यादा डिफिकल्ट बनाता है इन सिचुएशंस को, ओके। तो यहाँ पे कैसे टैकल किया जाएगा? तो हमें टारगेट करना होगा सब्सिडी को, अच्छा और ज्यादा सब्सिडी प्रोवाइड करानी होगी गरीबों को, ताकि इनके लिए अफोर्डेबल बन सके और ये इस कुकिंग फ्यूल का यूज कर सके, ठीक है। एंड यहाँ पे हमें और क्या करना, कंक्लूजन दिया हुआ है कि in the post pandemic rebuilding, ये जो कंटिन्यू सपोर्ट है हमें इकोनॉमिकली पुअर, जैसे हमें पता है कि पेंडेमिक की वजह से कितने ज्यादा अफेक्ट हुए हैं घर, और गरीब लोगों पे तो सबसे ज्यादा अफेक्ट हुआ है, तो उनको हमें एलपीजी का यूज करने लायक बनाना होगा ताकि हम उनको सस्ते में दिला सके एलपीजी और उनको ज्यादा पैसे ना खर्च करने पड़े, ठीक है। इससे हम जो सोशल इन्वेस्टमेंट है, वुमेन प्रोडक्टिव टाइम है, इस सब की तरफ काफी ज्यादा हेल्प मिलेगी और इंडिया का जो पब्लिक हेल्थ बर्डन है वो भी कम होगा, क्योंकि जब ये बायोमास यूज करते हैं तो इससे और भी ज्यादा बीमारियां भी होती हैं, तो ये हेल्प होगा इससे। एंड ये जो सोशल इन्वेस्टमेंट है इससे काफी ज्यादा डिविडेंड्स आएंगे आगे जाकर और एक हेल्दियर और प्रोडक्टिव पॉपुलेशन बनेगी। तो यहाँ बताया कि ये जो क्वेश्चंस हैं आते हैं recent rising prices of LPG on society, environment, तो ये एनवायरनमेंट से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आता है एलपीजी से रिलेटेड, तो उसमें ये हम पॉइंट्स को इंक्लूड कर सकते हैं और एक अच्छा आंसर लिख सकते हैं। Prelims bites, Maitri Setu. So ये जो एक ब्रिज है ये बनाया गया है फेनी रिवर के ऊपर, जो इंडियन बाउंड्री जो है त्रिपुरा स्टेट और बांग्लादेश के बीच में है, ठीक है। सो ये जो मैत्री सेतु है ये क्या सिंबलाइज करता है? Growing bilateral relations and friendly ties between India and Bangladesh. So ये कंस्ट्रक्शन किया गया था national highways and infrastructure development corporation द्वारा। इस ये 1.9 किलोमीटर लॉन्ग है और ये सबरूम जो है इंडिया में और रामगढ़ जो है बांग्लादेश में, इसको ये कनेक्ट करता है, ज्वाइन करता है। सो जन औषधि दिवस, ठीक है, ये सेलिब्रेट कर, किया जाता है हर साल मार्च सेवन को। एंड इस, इसका इस, ये क्यों सेलिब्रेट किया जाता है? ताकि हम अवेयरनेस फैला सके जेनेरिक मेडिसिन की। मेडिसिन कितनी महँगी मिलती है हम सबको पता है तो हमें जेनेरिक मेडिसिन का अवेयरनेस फैलाना है जो कि बहुत कम प्राइसेस पे अवेलेबल होती हैं। ठीक है? Brahmaputra river it originates under the name of Siang और दिहांग। ठीक है, ये चेमायुंगडुंग ग्लेशियर जो है, कैलाश रेंज में मानसरोवर लेक के पास, वहाँ से ये ओरिजिनेट होती है और ये इंडिया में एंटर करती है सदिया टाउन में, अरुणाचल प्रदेश में। इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं Dihang, Lohit, Siang, Burhi, Dihing, Teesta and Dhansiri. It is known as Yarlung in China. अभी हमने इससे रिलेटेड एक न्यूज़ पढ़ी थी, इसीलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। सो, वन धन योजना ये एक इनिशिएटिव है ministry of tribal affairs and TRIFED द्वारा। ये 2018 में लॉन्च की गई थी। और क्यों की गई थी? ताकि ट्राइबल्स की जो इनकम है उसको हम इम्प्रूव कर सकें और वैल्यू एडिशन हो सके ट्राइबल प्रोडक्ट्स का। ये जो स्कीम है ये इंप्लीमेंट की जाएगी मिनिस्ट्री ऑफ़ ट्राइबल अफेयर्स द्वारा एंड ये नोडल एजेंसी है नेशनल लेवल पे, ठीक है। सो, ये एक स्टेट लेवल एजेंसी जो है state nodal agency for M F M F Ps and district collectors इनका क्या रोल है? uh, ये स्कीम का जो इम्प्लीमेंटेशन होगा ग्रास रूट लेवल पे उसका ये देखेंगे इम्प्लीमेंटेशन ठीक है? एंड प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना। सो, ये 2016 में जैसे मैंने आपको बताया लॉन्च की गई थी ministry of petroleum and natural gas द्वारा और इसका एम क्या है? प्रोवाइडिंग क्लीन कुकिंग फ्यूल गरीब घरों को। एंड यहाँ पे सोलह सौ रुपए का फाइनेंशियल सपोर्ट मिलता है और एलपीजी कनेक्शन जो होता है हर एक बीपीएल हाउस होल्ड को, ठीक है? एंड ये कैसे आइडेंटिफाई किए जाते हैं बेनिफिशियरीज को? Socio economic caste census list 2011 9th March 2021। So supreme court का जो 30 साल पुराना जजमेंट था जिसमें आ, कि आ, ये जो बैकवर्ड क्लासेस हैं इनको जो मार्जिनलाइज्ड लोग होते हैं, जो गरीब लोग होते हैं, इनको 50 परसेंट रिजर्वेशन दी गई थी। तो सुप्रीम कोर्ट ये दोबारा से देखना चाहती है कि क्या 50 प्रतिशत होना चाहिए या उससे ऊपर होना चाहिए। तो ये इसका एक वापस से एग्जामिन किया जाएगा। एंड इन्होंने ये इंदिरा साहनी जो केस था versus union case of India, इसमें ये मिला गया था 50 प्रतिशत रिजर्वेशन जॉब्स के लिए और एजुकेशन के लिए, ठीक है। एंड लेकिन कुछ स्टेट्स जो हैं जैसे कि महाराष्ट्र हो गए और तमिलनाडु हो गए, इन्होंने 50 प्रतिशत से ज्यादा बढ़कर 60 प्रतिशत तक रिजर्वेशन अलाउ किया हुआ है। तो यही सुप्रीम कोर्ट स्टेट से पूछना चाहती है कि ये पचास पचास प्रतिशत तक होना चाहिए या नहीं। एंड यहाँ पे बताया गया कि जो महाराष्ट्र स्टेट रिजर्वेशन है for socially and educationally backward classes act 2018 का, उसमें 12 से 13 प्रतिशत जो कोटा है वो है आ, मराठा कम्युनिटी के लिए।
Only half of government schools anganwadis have tap water supply. तो ये एक पार्लियामेंट्री जो कमेटी है, पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी है वाटर रिसोर्सेज पे, इसमें एक रिपोर्ट निकाली गई है जिसमें कहा गया है कि केवल हाफ जो है गवर्नमेंट स्कूल और आंगनवाड़ीज वहीं पर टैप वाटर सप्लाई प्रोवाइड कराई जा रही है। सो, अक्टूबर 2020 में जल शक्ति मिनिस्ट्री ने एक 100 दिन का कैंपेन चलाया था जिसमें पाइप्ड वाटर सप्लाई करने का बोला गया था ड्रिंकिंग और कुकिंग पर्पसेस से। एंड जो भी कोविड 19 का जो ये बीमारी आया है, ठीक है, इसमें हम सबको पता है कि हैंड वॉश करना, टॉयलेट को अच्छे से क्लीन रखना हर एक स्कूल में, आंगनवाड़ी में, ठीक है, कितना ज्यादा जरूरी है, नहीं तो ये और फैलेगी बीमारी। सो, यहाँ पे बताया गया कि फैक्ट्स दिए गए हैं कि 15 फरवरी तक केवल 48.5 दशमलव जो आंगनवाड़ी है और तिरपन पॉइंट तीन दशमलव जो स्कूल्स हैं उन्हीं को टैप वाटर सप्लाई मिला है, ठीक है। और यहाँ पे बोला गया कि उत्तर प्रदेश और वेस्ट बंगाल में 8% से भी कम और 11% से भी कम स्कूलों में टैप वाटर सप्लाई अवेलेबल है। ये सारे फैक्ट्स हैं। और यहाँ पे दिया है कि 7 स्टेट्स जो हैं, आंध्र प्रदेश हो गया, गोवा हो गया, हरियाणा हो गया, हिमाचल प्रदेश, तमिलनाडु, तेलंगाना एंड पंजाब, यहाँ पर 100% कवरेज है। मतलब हर एक स्कूल, आंगनवाड़ी, यहाँ सब में टैप वाटर सप्लाई प्रोवाइड कराई जाती है। तो ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि हम सबको पता है कि ये जो टैप वाटर होता है क्लीन होता है, ठीक है, और इससे हमारे जो बच्चे हैं उनको बीमारियां नहीं होंगी और काफी ज्यादा वो इन सब बीमारियों से बचे रहेंगे और उनका ग्रोथ भी होगा अच्छे से। तो यहाँ पे देखने की जरूरत है, ठीक है। Hong Kong fully welcomes poll reforms. तो हांगकांग ने जो जो भी बीजिंग का प्रपोजल था उसमें उन्होंने वेलकम किया है, ये जो इलेक्टोरल रिफॉर्म है, ठीक है, उनको वेलकम किया। इन्होंने बोला है कि ये सेंट्रल गवर्नमेंट का जो कंट्रोल है, ठीक है, लोकल पॉलिटिक्स पे, उसको ये बढ़ाने में मदद करेगी। एंड यहाँ पे बताया गया है कि केवल हाफ जो हांगकांग के लेजिस्लेचर्स हैं वो ही डायरेक्टली इलेक्ट होते हैं वोटर्स द्वारा, ठीक है। एंड और ये जो प्रपोजल है ये एक यूनिवर्सल सफरेज देगा ताकि जहां पे हर वोटर एक राइट टू वोट जो होता है उसको अपना कर वो सिटी का जो लीडर है उसको चूज करेगा। एंड ये जो हांगकांग का मिनी कॉन्स्टिट्यूशन था तो ये ड्रॉ किया गया था जब ब्रिटिश को हांगकांग, ब्रिटिश से हांगकांग को आजादी मिली थी 1997 में और ये China के हाथ में आ गया था रूल, ठीक है, तब ये मिनी कॉन्स्टिट्यूशन इनका बनाया गया था। ओके, Centre likely to amend telecom licence norms. So यहाँ पे जो गवर्नमेंट है उसने डिसाइड किया है कि ये इनकॉर्पोरेट करेगी गाइडलाइंस को, किनके गाइडलाइंस को, नेशनल सिक्योरिटी डिफेंस के गाइडलाइंस को ऑन टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर, ठीक है। और इससे क्या होगा, इससे हेल्प मिलेगी जो भी नेटवर्क इक्विपमेंट है जो China से आ रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पे कंट्रोल करने में और बाकी जो भी नॉन फ्रेंडली कंट्रीज है वहाँ से जो इक्विपमेंट्स आ रहे हैं उनको कंट्रोल करने में हेल्प मिलेगी। और इस प्रोविजन के तहत जो गवर्नमेंट है वो डिक्लेयर करेगी एक ट्रस्टेड सोर्सेज और प्रोडक्ट्स होते हैं, ठीक है, जो भी हम कंट्री में टेलीकॉम नेटवर्क में इंस्टॉल कराते हैं प्रोडक्ट्स को, तो क्या ट्रस्टेड सोर्सेज हैं, प्रोडक्ट्स हैं, उनका ये डिक्लेयर करेगी लिस्ट, ठीक है। तो ऑब्वियसली हमें पता है China से हमें कितने थ्रेट्स हैं, साइबर थ्रेट्स हैं, सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं, बॉर्डर थ्रेट्स हैं, तो हमें ये सब चीजों को टैकल करना है। और इसका मेन जो अमेंडमेंट है, जो एम है इस अमेंडमेंट का, वो है कि हमें जो सोर्सिंग कर रहे हैं हम China से उसको हम चेक करें, ठीक है। हमें अपनी कंट्री की जो भी सिक्योरिटी है उसको सबसे अटमोस्ट इंपॉर्टेंस देनी है ताकि हमारी कंट्री को कोई भी अफेक्ट ना हो, इंटरनल सिक्योरिटी अफेक्ट ना हो। The contours of the end game in Afghanistan. तो यहाँ पे अफगानिस्तान के बारे में बताया गया है कि ये जो दोहा अग्रीमेंट था, ठीक है, जो एक साल पहले हुआ है, जिसमें यूएस गवर्नमेंट और तालिबान जो है उन्होंने तालिबान ने बोला है कि ये अपने जो भी अलकायदा और जो भी टेररिस्ट ग्रुप्स हैं इनसे अपने रिश्ते खत्म करेगी। ये अग्रीमेंट बनाया गया था, लेकिन अभी दिख रहा है कि तालिबान ऐसा कुछ भी नहीं कर रहा है, ठीक है। और यहाँ पे इंट्रा अफगान नेगोशिएशंस थे वो भी प्रोग्रेस नहीं हुए हैं। तो ये यहाँ पे ये दिखाया गया है एंड यहाँ पे बताया गया कि अफगानिस्तान में कैसे हम पीस को एस्टैब्लिश कर सकते हैं, ठीक है। सो सो यूएस गवर्नमेंट जो है वो तालिबान में एक नई और एक इंक्लूसिव गवर्नमेंट को प्रमोट करना चाहती है, एडवोकेट कर रही है। तो ये कैसे करेगी, ये वहाँ पर एक जस्ट और ड्यूरेबल पीस जो है पॉलिटिकल नेगोशिएशंस करके विद तालिबान एंड अफगानिस्तान, उनके साथ ये सब करके बातें करके, ताकि अफगानिस्तान जो है वो यूनाइटेड रहे, सॉवरेन रहे, डेमोक्रेटिक रहे और वहाँ पे हमेशा शांति बनी रहे। तो ये सारी चीजें इसी से पॉसिबल हो सकती हैं कि वहाँ पे एक नई और एक इंक्लूसिव सरकार आए, ठीक है। और यहाँ पे बताया गया है कि ये जो वायलेंस है ये खत्म करना है, ठीक है, तालिबान में हमको यूएस ने प्रपोज किया है। एंड यहाँ पे अगर तालिबान को अगर ट्रेनिंग, कॉम्बैट सपोर्ट या सप्लाई जो भी है वेपन्स का, ये पाकिस्तान से अगर खत्म कर दिया जाए, ऑब्वियसली अगर तालिबान के पास वेपन्स नहीं आएँगे, अगर उनके पास ट्रेनिंग नहीं आएगी, उनके पास सपोर्ट नहीं आएगा, फाइनेंशियली एड, फाइनेंशियल एड नहीं मिलेगी उनको कहीं से, तो ये जो भी तालिबान है ये घुटने टेक सकता है, ये अपने आ, सारे जो भी टेररिस्ट एक्टिविटीज है उनपे एक अंकुश लग जाएगा। तो ये बहुत जरूरी है और ये स्टेप लेना है यूएस को। सो, इंडिया के क्या इम्प्लीकेशंस हैं, तो इंडिया ने।
So India long term commitment चाहती है ताकि वो सपोर्ट कर सके स्टेट uh, इंस्टीट्यूशंस को एक अफगानिस्तान में और वहां पे डेवलपमेंट पार्टनरशिप को एक्सपैंड कर सके, बढ़ा सके, ठीक है। एंड जो भी कम्युनिटीज है सबके साथ मिलकर डेवलपमेंट की तरफ काम करे। अगर अमेरिका uh, जो भी स्टेप्स लेती है, ठीक है, और वहां पे सिर्फ रिडक्शन होता है वायलेंस में, मतलब वायलेंस सिर्फ कम होते हैं और पूरी तरह से खत्म नहीं होते हैं। अगर यूएस फोर्सेस आ जाती हैं अफगानिस्तान से बाहर तो इंडिया को वहां पे हेल्प करना होगा उनको ताकि वो अफगान रिपब्लिक को डिफेंड कर सके, ठीक है, वहां पे रिपब्लिक जो है वो अफेक्ट ना हो। एंड यहाँ पे बताया गया कि ज्यादा से ज्यादा एक्सप्लोर करने की जरूरत है अफगानिस्तान में ताकि जो भी सिचुएशंस वहां पे क्रिएट होती है, जो भी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है उनको टैकल कर सके और वहां पे वायलेंस ना हो। तो ये सारी चीजें बताई गई कि इंडिया इसमें कैसे हेल्प कर सकता है। Pursuing the American dream with W F A. So ये जो है आ, ये जो है आर्टिकल इसमें बताया गया है कि ये यूजफुल है to state the alternatives to US immigration policy, ठीक है, ये एक अल्टरनेटिव है यूएस इमिग्रेशन पॉलिसी का। अब इमिग्रेशन इशू जो है वो क्या है, ठीक है, तो बहुत सालों से हमको पता है कि जो भी हाई स्किल्ड इकोनॉमिक माइग्रेंट्स है, ठीक है, ये रीलोकेट होना चाहते हैं यूएस में, और इनको यूएस में जब ये रीलोकेट होते हैं तो इनको काफी ज्यादा अनसर्टेनिटी है, ठीक है। H one B H one B visa program जो है उसका जो भी फ्लेक्सिबिलिटी है, क्लैरिटी, वो उनको नहीं मिल रहा है पूरी तरह से, और इसमें काफी अनसर्टेनिटीज आ रही हैं, और ये ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन में ज्यादा हुआ है, ठीक है, जो भी वीजा डिनायल्स हो रहे हैं। सो जो भी नई गवर्नमेंट आई है हमारी जनवरी में मिस्टर बाइडेन की, उन्होंने एक प्रपोजल जो है यूएस इमिग्रेशन सिस्टम का, ठीक है, उन्होंने एक प्रपोजल रखा है जिसमें जो लीगल इमिग्रेशन है, ठीक है, for both family based and employment based migrants, उनको काफी ज्यादा एक्सपेंड किया गया है, ठीक है। सो, बोला तो जा रहा है कि ये जो इमिग्रेशन प्रोसेस है, ये जो सिस्टम है, इसमें काफी ज्यादा बदलाव आएगा, लेकिन ये सिर्फ अभी एक प्रपोजल ही है, ठीक है, इसे लॉ बनने में टाइम है। तो इसका सॉल्यूशन क्या है, जो भी हमारे माइग्रेंट्स हैं, ठीक है, उनको जो ये दिक्कत वीजा की वजह से जो दिक्कतें हो रही हैं, तो इनको सॉल्यूशन की जरूरत है। तो ये सॉल्यूशन क्या है ताकि ये अफेक्ट ना हो इनका एम्प्लॉयमेंट, इनकी जॉब, ठीक है। तो ये है कि work, what is work from anywhere, work from anywhere solution है कि कहीं से भी बैठ के काम करो। लेकिन ये है क्या, तो uh, जैसे कि हम वर्क फ्रॉम होम करते हैं, ठीक है, इसके ये ऑपोजिट है कि ये वर्क फ्रॉम एनीवेयर ऐसी चीज है कि जो इंडिविजुअल्स है उनके ऊपर ये टोटली डिपेंडेंट होता है कि वो कहाँ पर बैठकर ये काम करना चाहते हैं या कहाँ से काम करना चाहते हैं। वो कोई भी अपनी प्रेफर्ड लोकेशन से बैठकर ये काम कर सकते हैं अपने ऑफिस का, ठीक है। और इससे उन, उनका बहुत ही ज्यादा उनको प्रॉफिट होगा, उनको बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि वो अपने मनपसंद का टाउन, सिटी या शहर या कंट्री चूज कर सकते हैं, ताकि उनको दिक्कतों का सामना ना करना पड़े और उनके इससे फाइनेंशियली भी उनको बहुत सपोर्ट मिलेगा एंड इससे इनफैक्ट हमारे पॉल्यूशन में भी काफी हेल्प मिलेगी। सो, एडवांटेजेस क्या है? तो जैसा बताया कि बेनिफिट करेगा ये वर्कर्स को, ऑर्गेनाइजेशन को, सोसाइटी को, अगर हम बड़े स्केल पे देखें तो। एंड यहाँ पे शिफ्ट होने की जरूरत नहीं है, अगर कोई घर पे अपने बैठ के काम करना चाहता है या कहीं और uh, बैठ के काम करना चाहता है तो वहां कर सकता है, ठीक है। ये सारे इंपॉर्टेंट uh, दिए गए हैं यहाँ पे। और यहाँ पे एक और चीज बताई गई है uh, uh, कि it can help to reduce carbon emissions, ठीक है। तो कार्बन एमिशंस ऑब्वियसली हम ट्रांसपोर्ट से कितना ज्यादा कार्बन एमिट होता है, तो कार्बन एमिशंस में भी काफी हेल्प मिलेगी, कम रिड्यूस रिड्यूस होगा कार्बन एमिशन। एंड यहाँ पे जो भी कंजेस्टेड लार्ज सिटीज में लोग रहते हैं, है ना, because of their job, work, employment, जो भी बोल रहे हैं हम, तो वो जो भी स्मॉलर टाउन से आते हैं वो वापस अपने घर, अपने शहर जा सकते हैं और वहां से बैठकर काम कर सकते हैं। एग्जाम्पल दिया है टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज का, ठीक है। और कंक्लूजन क्या है कि ये जो इमिग्रेशन पॉलिसीज है ये बेशक अच्छे के लिए ही चेंज हो रही है, ठीक है। एंड uh, लेकिन ये जो अल्टरनेटिव है, ठीक है, फिजिकल रिलोकेशन का, ये काफी ज्यादा हेल्प करेगा और इनफैक्ट बेनिफिट बेनिफिशियल भी रहेगा फॉर बोथ द कंट्रीज, मतलब एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर दोनों के लिए ये काफी बेनिफिशियल होगा, ठीक है। And trusting trust in the electoral process. So ये जो इलेक्टोरल इलेक्शन फंडिंग जो होती है, ठीक है, इससे रिलेटेड है कि ये जो इलेक्टोरल बॉन्ड्स होते हैं, जिसमें बताया गया है कि ये इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम है, ठीक है, ये अभी तक पेंडिंग है सुप्रीम कोर्ट में। और इसका एक डिसएडवांटेज ये है कि ये जो बॉन्ड स्कीम है इसमें जो भी बॉन्ड्स मिलेंगे, बॉन्ड्स क्या होता है, इलेक्टोरल बॉन्ड्स एक प्रोमिसरी नोट होता है, ठीक है, जो कि किसी भी सिटीजन द्वारा या कंपनी द्वारा लिया जा सकता है, कोई भी दे सकता है किसी को भी, ठीक है। तो ये बॉन्ड्स जो हैं ये पब्लिक और इलेक्शन कमीशन और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट, इनमें से किसी को भी पता नहीं चलेगा कि कौन डोनेट कर रहा है, उसकी आइडेंटिटी को छुपाने के लिए ये एक स्कीम है। तो ये एक गलत प्रभाव डालेगी हमारे इलेक्शन प्रोसेस पे बहुत ज्यादा, क्योंकि हमें यहाँ पे डोनर की आइडेंटिटी ही नहीं पता, ये पैसा कहाँ से आ रहा है, कहाँ से नहीं आ रहा है, गलत सोर्सेज से आ रहा है। तो ये एक बहुत ही बड़ा क्रिटिसिज्म है इस स्कीम में, ठीक है। और यहाँ पे ऑब्वियसली जब ये छुपा रहे हैं तो ओपेसिटी बढ़ेगी, ठीक है। और यहाँ पे आ, काफी ज्यादा आ, जो डोनेशंस है पार्टीज को जो आएंगे वहां पे ये राइट टू जो भी एक वोटर्स का राइट है टू नो, तो उस पे अफेक्ट करेगा, ठीक है। एंड यहाँ पे हम डोनेशंस को ट्रैक नहीं कर पाएंगे, ठीक है, जो भी है ये अंडरमाइन हो सकती है। एंड यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी में बहुत ही ज्यादा अफेक्ट करेगी ये स्कीम। तो ये इश्यू बताया गया यहाँ पर, ठीक है। और ये जो है आ, तो यहाँ पे मतलब बोला जा रहा है कि ये जो फॉरेन इंटरेस्ट है, ठीक है, अब जो पैसा आ रहा है जब हमें यही नहीं पता है तो हमें आ, कैसे पता चलेगा कि ये पैसा जो दिया जा रहा है किस मकसद से दिया जा रहा है, किस चीज को इन्फ्लुएंस करने के लिए दिया जा रहा है, ठीक है। तो ये भी चीजें हैं। एंड यहाँ पे हमें ब्लैक मनी की तरफ जो इशारा है कि ब्लैक मनी से भी हमें पैसा आता है, तो ऑब्वियसली ब्लैक मनी है और छुपाया जा रहा है, तो ये ट्रांसपेरेंसी को अफेक्ट कर रहा है। एंड यहाँ पर बोल रहे हैं कि कैसे इसको टैकल किया जा सकता है, ट्रांसपेरेंसी को कैसे इंश्योर की जा सकती है। तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट को जल्दी से जल्दी इस मैटर में देखने की जरूरत है, ठीक है, ताकि वो ये जो डोनर्स की आइडेंटिटी को छुपाने का आ, काम किया जा रहा है ये ना हो और इसे ट्रांसपेरेंट रखें। इनफैक्ट ये जो इन्फॉर्मेशन है इसको पब्लिक डोमेन में भी प्रोवाइड कराई जा सकती है, रखी जा सकती है, ठीक है। Prelims bites bank board bureau, ये फरवरी 26 में 2016 में सेटअप की गई थी, अनोनिमस बॉडी है, ठीक है। और रिकमेंडेशंस थी RBI appointed PJ Naik committee द्वारा इस बैंक को बनाने की। ये पार्ट है इंद्रधनुष प्लान का, ठीक है। एंड ये एक बॉडी है ऑफ एमिनेंट प्रोफेशनल्स ऑफिशियल्स। ये क्या करती है, रिकमेंडेशन बनाती है for the appointment of whole time directors as well as non executive chairperson of public sector banks. So ministry of finance जो है उसका फाइनल डिसीजन होता है अपॉइंटमेंट्स पर, ठीक है, और ये प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस से कंसल्ट भी करते हैं। आजादी का अमृत महोत्सव, सो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने लॉन्च किया ये महोत्सव गुजरात में uh, मार्च 12 से uh, हमारा जो पिछहत्तरवीं साल uh, सालगिरह है uh, उसको सेलिब्रेट करने के लिए। uh, स्वेच्छा स्कीम, ये प्रोग्राम जो है आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है, स्टार्ट किया है, ताकि जो फ्री सप्लाई है सैनिटरी नैपकिन का, ठीक है, दस सैनिटरी नैपकिन हर महीने दिए जाएंगे एडोलेसेंट गर्ल्स को जो भी कक्षा सातवीं से कक्षा बारहवीं में है, ठीक है, गवर्नमेंट स्कूल में, जूनियर कॉलेजेस में, रेजिडेंशियल इंस्टीट्यूशंस में, ठीक है। UNEP food waste tax index report 2021, ये रिपोर्ट रिलीज की गई है यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम द्वारा एंड WRAP द्वारा, ठीक है। इसमें फूड वेस्ट जो होता है हर एक कंट्री द्वारा 2019 में उसे हाईलाइट किया गया है। एंड यहाँ पे बताया गया है कि 931 मिलियन टन जो है फूड वो वेस्ट हुआ है 2019 में। इंडिया जो है यहाँ पे 50 KG per capita per year करती है फूड वेस्ट, ठीक है। एंड यहाँ पे बुक लिखी गई है frontier Gandhi my life and struggle, autobiography है खान अब्दुल गफार खान की, एंड इनको फ्रंटियर गांधी भी बोला जाता है। एंड यहाँ पे mobile train radio communication system है, ठीक है। यहाँ पे Indian railway western railway zone जो है इन्होंने इंट्रोड्यूस किया है mobile train radio communication system, ताकि डायरेक्ट और कंटिन्यूअस कम्युनिकेशन हो सके। uh, जो भी ट्रेन क्रू है और कंट्रोल सेंटर और स्टेशन मास्टर है इनके बीच में डायरेक्ट और लगातार कम्युनिकेशन हो सके, ठीक है।
एंड इससे क्या होगा कि एडवांस सिस्टम जो है, सिस्टम हमारा एडवांस होगा और इसमें जो ट्रेन एक्सीडेंट्स है ये डायरेक्टली ट्रेन एक्सीडेंट्स को कम करेगा, रिड्यूस करेगा, ठीक है। और इस ये जो नया सिस्टम है ये 105 रैक में स्टार्ट कर दिया गया है एंड ये Churchgate to Virar over Mumbai suburban segment यहाँ पे ऑपरेट कर रही है, ठीक है। So that was all for today and I hope you are studying well. अच्छे से पढ़ें और प्रीलिम्स पे ध्यान दें क्योंकि बहुत ही नजदीक आ रहा है। And all the best, take care and let's crack one P S UPSC with OnePSC.